जब भी हम कभी कोई यूएसबी Drive ऐड करते हैं ना हमारे कंप्यूटर में, हमेशा उसको अलग अलग नाम जैसे डी ई एफ। तो कभी आपने सोचा है कि हर कंप्यूटर सीधा सी Drive से क्यों शुरू होता है, ए से क्यों नहीं होता? ऐसा क्या रीजन है? तो चलिए गाइस, इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं हम इसी बारे में कि windows हमेशा सीधा सी Drive में क्यों इंस्टॉल होती है, ए और बी Drives कहाँ गए windows के, एंड जब भी हम कोई नई Drive ऐड करते हैं वो सीधा ए और बी क्यों नहीं देता अगर वो किसी को हमने दी नहीं। एंड एक बोनस चीज और कि linux या फिर मैक ओएस में तो Drives नहीं होती, तो वो कैसे वर्क करती हैं। और हाँ, एक और चीज, लेट सपोज आपके कंप्यूटर में ए टू जी तक सारी की सारी Drives हमने ऑक्यूपाई कर ली है, तो फिर हम कैसे नई Drive ऐड करेंगे, क्योंकि काम तो हम उसमें भी सेम करते हैं ना, राइट। तो बिना अपने टाइम वेस्ट करे मैं आपके सामने डीबंक करता हूं कि ऐसा क्या है कि सीधा हमारे कंप्यूटर में सी Drive इंस्टॉल होती है। तो इसका सिंपल सीधा सा आंसर है guys, A and B drives are reserved for floppy drives. तो फिर अगर क्वेश्चन आता है कि क्यों, तो इसके लिए थोड़ा हिस्ट्री में चलते हैं पहले। तो बात है नाइनटीन एटीज़ की गाइस, उस टाइम पर सारी चीजें हम सेव करते थे floppy drive में। उस टाइम हार्ड डिस्क होती भी नहीं थी मार्केट में, एंड जो होती थी वो बहुत ही ज्यादा एक्सपेंसिव होती थी। एंड उसके बाद आया डॉस 1.0। ये operating system था जो कि केवल फ्लॉपी डिस्क को सपोर्ट करता था, एंड माइक्रोसॉफ्ट ने उसको खरीद लिया। उसके बाद उसको रीब्रांड करके बेचा एम एस डॉस। शायद आप में से किसी ने नाम सुना हो। एम एस डॉस केवल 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 floppy drive को ही सपोर्ट करता था। एंड फिर आया डॉस 2.0, एंड उसमें आया आपका हार्ड Drive का सपोर्ट। बट डॉस 4.0 तक आपके सारे के सारे जो लेटर्स होते थे उसमें प्रेफरेंस मिलती थी फ्लॉपी डिस्क को, देन हार्ड डिस्क को। थोड़ा मैं एग्जांपल देता हूं आपको इसमें। लेट सपोज मेरे पास चार floppy drive हैं और एक हार्ड डिस्क है। तो इसका सीधा तरीका सिंपल सा ये है कि ए बी सी डी तो मिलेंगे floppy drive को एंड ई मिलेगा हार्ड डिस्क को। तो इसके बाद आया एम एस डॉस 5.0। उसमें क्या करा माइक्रोसॉफ्ट ने कि उसने ए और बी Drive को रिजर्व कर दिया floppy drive के लिए ही, एंड सी को रिजर्व कर दिया आपके हार्ड डिस्क के लिए, एंड उसके बाद डी और ई किसी को भी दे सकते हो आप। तो लेट सपोज अगेन फिर से वही कॉन्फ़िगरेशन है, एंड आप लोगों के लिए मैंने एक floppy drive खरीदी है, एंड जल्दी से इसको windows 10 में अटैच करके देखते हैं एंड देखते हैं कि क्या हमें एक्चुअली में Drive ए मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो स्विच करते हैं सीधा मेरे कंप्यूटर पर। तो गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हो, जैसे ही मैंने floppy drive डाली है हमारे यहाँ पे floppy disk drive A show होना शुरू हो गया है। बाकी अगर आप में से कोई ऐसा इंसान है जो थोड़ा सा tech नर्ड है एंड चाहता है कि वो A drive में windows इंस्टॉल करे, हार्ड डिस्क को दे इस A drive की जगह A drive, तो ये भी आप कर सकते हो। बट इसके लिए थोड़ा सा इशू लगेगा एंड थोड़ी सी कस्टमाइजेशन आपको करनी पड़ेगी windows 11 पे जाके।
एंड मैं आपको वार्न कर देता हूँ, बहुत सारे प्रोग्राम्स आपके इनकम्पैटिबल हो जाएंगे, क्योंकि बाय डिफॉल्ट बहुत सारे प्रोग्राम्स में ना इंस्टॉलेशन के टाइम पे वो ऑटोमेटिक पाथ ही सी Drive का देता है। तो हो सकता है आपके कुछ इश्यूज आए सिस्टम में, बट ओवरऑल आपकी windows में कोई दिक्कत नहीं आएगी। नाउ नेक्स्ट पार्ट कि आपके linux में तो ड्राइव्स नहीं होती हैं, तो उसमें कैसे काम करती हैं सारी की सारी चीज़ें। एंड गाइस ट्रस्ट मी, जो मैं बताने वाला हूँ ना वो आपके windows में बहुत ज़्यादा काम करने वाला है, तो इस वीडियो को देखिएगा जरूर एंड समझिएगा कि क्या कंसेप्ट है linux का। तो यहाँ पर ये हमारी रूट डायरेक्टरी है, यानी कि एक ट्री स्ट्रक्चर होता है ऊपर से नीचे, रूट सबसे ऊपर होता है और उसके ऊपर कुछ भी नहीं होता है। तो फिर एक क्वेश्चन आता है कि फिर यूएसबी Drive कैसे काम करती है इसमें? तो गाइज उसका सीधा आंसर है mount करके एक फोल्डर से। Let me give you an example. तो गाइज अगर यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे mount पॉइंट है, ठीक है। तो ये mount पॉइंट बताता है कि किस फोल्डर में किस जगह पर हमारी यूएसबी Drive का फाइल पाथ हमने सेव करा है। एंड सारी की सारी फाइल पाथ ना इस तरीके से ही डिसाइड होता है। अगर आप mount में जाओगे, यूएसबी Drive में जाओगे, तो ये वो फाइल पाथ है। अगर आप देखोगे तो दोनों तरीके से हम इसमें पहुंच सकते हैं। बट लेट सपोज आपके कंप्यूटर में आपने सारे के सारे कैरेक्टर यूज कर लिए ए टू जी तक, तो आप क्या करोगे? देन गाइज ऐसा कुछ नहीं है कि माइक्रोसॉफ्ट आपको ए वन ए टू देना शुरू कर देगा, नहीं, माइक्रोसॉफ्ट आपको खुद रेकमेंड करेगा कि आप जो है क्रिएट करो drive path rather than drive name. तो गाइज मैंने यहाँ पे फिर से अपना एक फिर से डिस्क मैनेजर खोल लिया है, यहाँ पे मैंने ड्राइव्स बनाने वाला हूँ बहुत सारी। तो गाइज जैसा कि आप देख पा रहे हो मैंने यहाँ पे सारी की सारी ड्राइव्स ले ली हैं। अगर आप देखोगे सी से लेके जी तक मेरे पास सारी की सारी ड्राइव्स हैं। बट अब मेरा क्वेश्चन ये, लेट सपोज मुझे एक Drive और चाहिए तो मैं कैसे करूंगा? तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, फिर से आपकी Drive बनाता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इस बार ये इसको ए असाइन कर रहा है। चलिए इस बार हम ए दे देते हैं इसको, क्योंकि उसे पता है कि floppy drives अभी तक नहीं है। अगर मैं इसमें और दूं कुछ और, तो अब आप देखोगे ए और बी दोनों Drive मेरी बन चुकी है। बट लेट सपोज अब मैंने ए और बी के बाद भी Drive बनानी है तो क्या होगा? तो मैं यहाँ फिर से Drive का नाम देता हूं एंड देखो इस बार ये आपको बोल रहा है mount करने के लिए किसी फोल्डर में। इसका मतलब इस फाइल को आप कोई Drive का नाम नहीं दे सकते हो। This file will be accessible by a file not by drive. मैं आपको दिखाता हूं, मैं इसको सी Drive और डेस्क में देता हूं, ठीक है, न्यू फोल्डर पाथ, ओके करा, नेक्स्ट करा, इसका वॉल्यूम मैं रखता हूं न्यू यूएसबी Drive।
डेस्कटॉप पर चलते हैं। अगर आप यहाँ देखोगे पाथ नाम की एक Drive बनकर आ गई है। ये अब डायरेक्टली एक्सेसिबल है हमारे फाइल पाथ में। देखो अगर आप ऊपर देखोगे तो यहाँ पे कोई यूएसबी Drive नहीं है जैसे बाकी सबके पास है। ये एग्जैक्टली एक यूएसबी Drive बन गई है, बट इसको आप पाथ के थ्रू ही एक्सेस कर सकते हो रेदर देन किसी Drive के थ्रू। तो इसको हमें जब भी एक्सेस करना होगा हम ऐसे एक्सेस करेंगे। बाकी अब आप समझ ही गए होंगे कि सबसे पहले हम सी टू जी Covered करते हैं, फिर अगर तब भी हमारी कोई floppy drives नहीं है तो हम ए और बी भी देंगे, और तब भी अगर हम और यूएसबी Drive या फिर और ड्राइव्स बनाना चाह रहे हैं तो फिर हम अब mount पॉइंट क्रिएट करेंगे रेदर देन Drive नेम के। तो बेसिकली आप समझ ही गए होंगे अब तक कि कैसे हमारे Drive पाथ चलते हैं, क्यों हमारे सिस्टम में ए और बी Drive बिल्कुल भी नहीं है। अगर हमारे कंप्यूटर में ए टू जी तक सारे के सारे ड्राइव्स ऑप्शन फुल हो गए तो हम क्या करेंगे। तो एंड करते हैं इसी के साथ हमारी आज की वीडियो। अगर आपको कोई वीडियो अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को SUBSCRIBE करें, क्योंकि ऐसी tech रिलेटेड वीडियोस हम बनाते रहते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।